नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ आरंभ करने से पहले हर रोज सबसे पहले प्रभु राम जी और उसके बाद हनुमान जी का स्मरण करें और उनकी मूर्तियों को प्रणाम करें। हनुमान जी की मूर्तियों के सामने तांबे या फिर पीतल के लोटे में गंगाजल मिला हुआ पानी भरकर रखें। जब भी हनुमान चालीसा का प्रतिदिन जाप करें तो तब कम से कम तीन बार और अधिक से अधिक 108 बार जाप करें। हनुमान चालीसा का पाठ करने से पहले हनुमान जी को चढ़ाए गए प्रसाद को ग्रहण करें। हर रोज नियमित रूप से एक निश्चित समय पर अगर चालीसा का जाप किया जाए तो विशेष लाभ प्राप्त किया जा सकता है। हनुमान चालीसा का पाठ करते समय पर साफ सुथरा वस्त्र ही पहने। हनुमान चालीसा का पाठ करते समय सबसे पहले प्रभु हनुमान जी को सिंदूर अवश्य करें। यात्रा करते समय भी हनुमान चालीसा का पाठ आप कर सकते हैं। आप तुलसी की माला के साथ हर रोज हनुमान चालीसा का पाठ किया जाए तो प्रभु हनुमान जी की आपको विशेष कृपा प्राप्त होगी। हनुमान चालीसा के जाप से पहले आप मांस, मछली, शराब का सेवन नहीं करें। हनुमान जी की पूजा में आप ध्यान रखें कि पूजा के दौरान आपको काले या सफेद वस्त्र नहीं पहनने, लाल, ऑरेंज, केसरी रंग जैसे सुंदर वस्त्र ही पहनने हैं। जिस स्थान पर पूजा करेंगे वह स्थान अच्छे से साफ होना चाहिए, खुद भी साफ सुथरे हो। यदि आपको क्रोध आ रहा है तो आप पूजा नहीं करें। मन अशांत है तो अशांत मन में आप पूजा करते हैं तो हनुमान जी की कृपा के दौरान आपके मन में गलत विचार आते हैं तो आपको फलों की प्राप्ति नहीं होती है। मन को शांत करके ही पूजा करें। यदि हनुमान जी की पूजा कर रहे हैं तो ब्रह्मचर्य का पालन करें। हनुमान जी की पूजा में चरणामृत नहीं चढ़ाया जाता है, तुलसी का प्रयोग किया जाए, आप तुलसी चढ़ा सकते हैं। साथ ही यदि आपके घर में कोई फोटो या मूर्ति खंडित है या कटी फटी है तो उसकी पूजा नहीं करें, फ्रेश मूर्ति हो। मांस मदिरे का सेवन करके या फिर किसी गलत कामों में लिप्त होने के बाद, नॉनवेज खाने के बाद आपको हनुमान जी की पूजा नहीं करनी। अगर आप मंगलवार का व्रत धारण कर रहे हैं, हनुमान जी की पूजा कर रहे हैं तो इस दिन नमक ग्रहण नहीं करें। जो भी मिठाई आप दान करते हैं उसे खुद ही नहीं खाना चाहिए।